2024 का महासमर नमस्कार आप देख रहे हैं के नियूस मैं हूँ आपके साथ सुनी चोहान 2024 का महासमर 2024 के महासमर में आज बात होगी वैसी आज वैसी तयार होंगे कितने असरदार लोगसभा चुनाव की तारीखों का ऐलान हो चुका है पूरा चुनाव साथ फेज में होगा और पहले चरण की वोटिंग और नीस अप्रैल को होगी एलेक्शन की प्रक्रिया 43 दिन तक चलेगी और 4 जून को मतिगर्णा के साथ ही नई सिरकार का ऐलान हो जाएगा विपक्षी पार्टियां, इंडिया घटबंधन, भारतिय जनता पार्टी के विजयरत को रोकने की तयारी कर रही है तो वहीं ओल इंडिया मजली से इतेहादूल मुस्लिमीन और प्रमुखा सुद्दिन उवैसी भी यूपी में ताल ठोक रहे है सुत्रों की माने तो वैसी की AIMIM पश्मी यूपी की 25 सीटों पर पत्याशी उटारने की तयारी में है ऐसे में वैसी की चुनावी बिसात पर किसके मोहरे पिटेंगे और किसके मोहरे पीछे हटेंगे ये बड़ा सवाल है पहले आपको रेपोर्ट दिखाते हैं इसके बाद चरचा करते हैं पश्मी यूपी की 11 सीटों पर AIMIM ने चुनाव लड़ने की तयारी कर ली है जिन सीटों पर पत्यासी उतारने हैं उनमें मेरट, मुझा फरनगर, कहराना, सहारनपूर, बिजनौर, नगीना, अम्रोहा, संभल, मुरादाबाद, रामपूर के साथ बरेली भी शामिल है इन तमाम सीटों की ग्राउंड रिपोर्टिंग भी राश्ट्री नेतत को सौब दी गई है जिनने पूरा डाटा और 2019 के समीकरण उसके पहले के समीकरण को भी रिपोर्ट में शामिल किया गया है पश्मी यूपी की जादा तर सीटों पर सपा और बस्पा ने अपने प्रत्याशी घोसित कर दिये हैं कई सीटों पर टिकट को लेकर बगावती तेवर भी दिख रहे हैं पाला बदलने का सिलसला भी जारी है और इनी तमाम हलचल पर OVC के नेता पैनी नजर गड़ाए हुए हैं नाराज नेताओं के मन की बात भी टटो ली जा रही है कुछ नाराज नेताओं से OVC के सिपैसालार भी मिल चुके हैं बात कुछ आगे भी बढ़ती हुई नजर आ रही है लेकिन फिलहाल सब कुछ फाइल होने में अभी सही तारीक और सही वक्त का इंसजार है नहीं हो रहे हैं तो हमें जहां तक लगता है मजबूरी में आकर के हम ये डिसीजन लेना पड़ रहा है कि अब हम भी इन्शालला ताला बहुत जल अपने परत्याशियों के और अपने सीटों के नाम की गोशना करेंगी बीच से 25 सीटों पर लड़ेंगे मेरट में पिछले साल हुए महापार चुनाओ में भी A.I.M.I.M. की धमक देखने को मिली A.I.M.I.M. की पतंग आस्मान में इतनी उचाई पे उड़ेगी ये किसी ने नहीं सोचा था बीजेपी के हरीकांद एहलुवालिया मेर का चुनाओ जीते थे लेकिन A.I.M.I.M. के बैनर तले चुनाओ लड़े मुहम्मद अनस दूसरे नमबर पर रहे सभा की साइकल लेकर मैदान में उत्रे एमेले अतुल प्रधान के पत्नी सीमा प्रधान तीसरे नमबर पर रही और हाती की सभारी के सहारे उत्रे हस्वत मलिक चौथे नमबर पर रहे इतना ही नहीं मेरड नगर निगम में 11 पारशद A.I.M.I.M. के जीते जबकि 9 सीटों पर पारशद 85 दूसरे नमबर पर रहे थे इस जीत को सब ने चौका दिया और 80 दूसरे के लिए नए रास्त भी खोल दिये लोग सबा चुनाओं में अब O.S.E. बीजेपी और विपच के सामने नए चुनाओं पेश करने की तयारी में है O.S.E. ने यूपी में साथ सीटों पर चुनाओं लड़ने का खुला एलान किया है लेकिन सूत्रों की माने तो O.S.E. की पार्टी अब पच्चिमी यूपी में 25 सीटों पर अपनी उमीदवार उतारने की तयारी में है ऐसे में बीजेपी की B.T.E. कही जाने वाली A.I.M.I.M. विपच्च को कितना नुक्साओं पहुचाएगी और बीजेपी के वोट बैंक में कितनी सेंद मारी करेगी ये बड़ा सवाल है दिनीश सर्मा इस्पेसल डेस के नियूज इंडिया तो सेंद मारी की कोशिश या फूट डालने की कोशिश इसे कहा जाए जी हाँ है हैदराबाद के भाईजान कहे जाने वाले आसो दिनों वैसी ने लोग सभा चुनाव में यूपी की साथ सीटों पर चुनाव लड़ने का ऐलान किया है और इससे चुनावती बीजेपी और समाजवादी पार्टी की बढ़ती हुई नजर आ रही है क्योंकि उन सीटों पर चुनाव लड़ने का ऐलान क्योंकि प्रस्ताव पहले भी भेजा गया था यानि कि इंडिया गडबंधन में शामिल होने को लेकर पहले कहा जा रहा था कि बेज सीटों को लेकर एक प्रस्ताव वैसी की तरफ से भीजा गया जिसको इंकार कर दिया समाजवादी पार्टी ने और क्या ये उसी नाराजगी का नतीज़ा है कि अब इस तरीके से वैसी योपी की साथ सीटों पार अपने ओमेदवार उतारने का मन बना चुके हैं कितनी चुनावती क्योंकि लोकसभा चुनाओ की राह एक तरफ इंडिया गडबंधन अब समाजवादी पार्टी के लिए भी एक बड़ी चुनावती बनती हुई नजर आ रही है क्योंकि जेन सीटों का जिक्र किया जा रहा है हमारे साथ खास महमान जोड़ चुके हैं आपका परीचर करा देते हैं वस्तार से चर्चा करते हैं साजिद जी आब कितनी क्योंकि चुनावती और बढ़ गई है जस तरीके से इसे सेंद्मारी की कोशिश की जाए, समाजवादी पार्टी के वोट बैंक को लेकर या फिर फूट डालने की कोशिश की जा रही है वैसी की तरब से साजी जी आपको आवाज मिल पा रही है जी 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 अबा लोकसवा चुनाओ से पहले विदासवा चुनाओ दो हजार बाइस में भी ए आईएम ए आईएम में लगभंग यूपी में सो कंडिडेट उतारे थे बिलकुल और उनमें इल्यानबे प्रत्यासियों की जमानत जब्त हो गई थी और एक प्रत्यासियों के मजबूती से लड़े थे जो सहा आलम और बुद्दू जमानी हैं आजमगर से मुबारक पुर्शी थे वो आज के समय में समाजवादी पार्टी के साथ हैं और अभी पिछले दुनों ही उन्होंने हजारों समझकों के साथ समाजवादी पार्टी ज्वाइन की तो कंडिडेट ए आई-एम के लड़े थे और उन्हें नोटा से भी का बोर्ट मिले हैं केवल 0.49% मैं कहूं तो यह बोर्ट लगबाद 4,50,929 और वो दिदानसवा का चुनाओ था और यह तो लोगसवा का चुनाओ है और इसमें बड़े मुद्दे हैं देश के मुद्दे हैं समाजवादी पार्टी द्रस्ता चार आवारा पसूं बेरोजिगारी देश पर बढ़ता पार्टी चुनाओ गड़ गई है तो इसमें तो जो है वो यह अनदल हो तो इतना मजबूत नहीं लड़ताएंगे मैं समझता हूं क्यों क्यों लड़ रहा है और इसके पीछे कौन है और यह वही सीटें हैं मुस्लिम बाहूल सीटें हैं जहां पर वैसी ने आताल ठोकी है जिन सीटों से लड़ने का आयलान किया है इन मुस्लिम बाहूल सीटों से बेफ्टी यूटी में भी पिछली बात 2022 में अभी दो साल का ही समय हुआ है वैसी जी की पार्टी में चुनाओ लड़ा था लेकिन कहीं भी उनको 5000 और 2000-3000 नोचा से भी कंबोज मिले हैं अर सीट पर तो अब जनता जागरूफ हो चुकी है और ये चुनाओ जो है वो समधान बचाने का है आरच्छन बचाने का चुनाओ है क्योंकि जनता जानती है कि समधान को भाजपा करना चाहती है उनके सामसर लगा चार इस बात को कहते हैं अभी भी पिछले दुनों करना चक के सामसर कहा था कि चार सो से अधिक सीटाएंगे तब ही हम संविदान कर पाएंगे अनंद कुमार हेग्र एक वाजपा के सामसर है इसके अलावा भी जैसे बंग नेशन बंग इलेक्शन जो चल आए तो उसके भी पीछे मंसा यही है कि संविदान में संसोधन करना पड़ेगा और तब बंग नेशन बंग इलेक्शन जो है वो हो पाएगा क्योंकि इससे पहले भी उनिस सो बावन सब्तावन उसड़ सड़ सड़ तक एक देश एक चुना हुआ था लेकिन वो सफ़ल नहीं हो पाया और इसके बाद ही जो है वो अलग अलग इसके लिए चुना वयोग वैठा हु है तो मैं समझता हूँ कि जनता जागरूख है और इंडिया गणबंधन केंदर में सरकार बनाएगा और समाजबादी पार्टी और कॉम्रेज मिलकर यूपी के अस्वी की अस्वी लोग समासी जीतेगी और कहीं भी किसी भी जो दल इस तरीके से आ रहे हैं जिनके पीछे कह कहीं सब जानते हैं कौन है क्या है क्या और भी लोग हों क्योंकि नहीं सेट देने पर विचार करेगी किया इंडिया गणबंधन का अगर जिक्र करें तो वैसी को क्या सेट देने पर कोई विचार अविमर्श किया जा सकता है ये रागतियन नितब जो है इन सब सीजों पर उनका मंतन चिंतन चल ला है लेकिन किस कोन कहा है किसकी क्या जमीन है सयासी तो वह नहीं तक रहे है अपनी सयासी जमीन जहां है भाहा मजबूची से लड़ ले और तो बहाँ वीजेपी को हरा दे और अपने मजबूती से लड़े ले तो बड़ी बात है और एक दूसरे का सयोग करना पड़ेगा आप जहां नहीं है लेकिन मंशा कुछ और ही नजर आ रही है जिस नाराज़गी के साथ असुदिन ओवैसी की पार्टी यानि कि ओवैसी की पा फूट डालने की कोशिश की जा रही है वैसी की पार्टी की तरफ से किस नजरीय से देखते हैं इसे? तो इनका चुनावती बनना भारती जनता पार्टी के लिए कहीं कोई माने नहीं रखता है यह कहीं चुनावती के रूप में भारती जनता पार्टी के सामने नहीं खड़े हो पाएंगे और भारती जनता पार्टी अपनी 10 साल में किये गए कारियों पर भारत सरकार मानियों उसुष्य तर्स किया कामसी तो हमेशा हिंदू समाज सनातन समाज को गाली देने का काम कि यह क creators the नहीं लगाएंगे चाहे राम जन भूमी के खिलाफ उनको वक्ता पे रहे हो चाहे के खिलाफ हो लोगों ने देखा है तो अगर वेसी आते हैं या समाजवाधी पार्टी आती है या कॉंग्रेस आती है आने दलाते हैं इनकी सब की विचाद हाला लगभ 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 एक नाराजगी इंडिया गडबंदन से है वैसी की ये तो इंडिया गडबंदन को सोचना चाहिए कि भात की पार्टी को अगर कहीं पर इससे फाइदा होता है तो ये तो इनको ये बड़े बुद्धी चीवी बनते हैं मोदी जी को लोखने की बात करते हैं सारी चीज़े तो क्यों नहीं बैट के तरह करते हैं ना जब जहां परिंगे इनका सौत कि सितनी नहीं होगा तो यहंए पास मीं तरह कर पाएंगे इस वज़ें से ये अलग-बेंद्ढ़े रगालग चलना है यह बाकिकि किसी तरीके से और यह एक तरीके से हार मान चूके हैं इननोंने का रो इस 6 के सुविश्षा के साथ किया चलिए उन्हीं समाजवाधी पार्टी के लिए ज्यादा चुनोतीपूर नजर आ क्योंकि एक नाराजगी भी निकल कर सामने आई क्योंकि इंडिया गटबंधन में शामिल होने को लेकर जिन सीटों की मांग की थी वैसी ने उस पर कहीं ने कहीं सहमती नहीं बनी तो वो नाराजगी की तौर पर अब इसका फाइदा किसको मिलता है दो की लड़ाई में अकसर तीसरे को फाइदा मिलता है हमारा साथ कॉंग्रिस प्रवक्ता भी जुड़ी हुई है डॉक्टर चारू महरोत्रा जी क्या कहेंगी आप साथ सीटों चुनौतिपूर नजर आ रहा है इंडिया गटबंधन अपने आपको कितना मजबूत देख रहा है यह बात आपकी बिलक में ज्यादा मिलेगे बलकुल लेकिन शायद भूल रहे हैं कि अभी तक जितनी भी उन्होंने में जितने भी भाशन की हैं टीवी में भीड तो बहुत दिखाई दी और हमारे हिंदुस्तान में सब को सुनने की परंपरा है मुझे लगता है कि एक ही पार्टी को वोट देते हैं लेकिन सारे पार्टी की नेताओं का भाशन सुनने पहुंच जाते हैं और कुछ पेड़ होते हैं कुछ अंपेड़ होते हैं लेकिन सब पहुंचते हैं तो यह बात तो भीड की तो बात अलग रही लेकिन मुझे लगता है कि अगर इतने ही प्रभावशाली वो नेता हो सफल हुए लेकिन निकाई चुनाव में सफल होना वो एक लोकल मुद्दे होते हैं हम जो चीजों को पुटप कर लेता है तो उसमें जाती है समीकरण लोकल प्रॉब्लम्स और इन सब को ध्यान में रखक करा जाता है अब रहां इंडिया गटबंदन की बात तो इंडिया गटबंदन में हम माइनॉर्टी और अपने हिंदू और डूसरे जो हमारे पिछले वर्क के लोग हैं उनको साधने की कोशिश की जा रही है तो मुझे तो कि अगर इतने महत्तकांशी ना होते तो ये इंडिया गटबंदन के कॉंप्रमाइज करते हैं और अपनी इस्तिति का आँकलन खुद करते हैं और अपनी सीटों के लिए किसी तरह एसे आपका कहीं पर भी कोई स्थित्व नहीं है और आप सीटों के लिए लड़ रहे हैं त प्रवक्ता से कि क्या भाई आब विचार किया जा सकता है समाजवादी पार्टी की तरफ से सीट को लेकर मुझसे पूछे ही कि उनसे जी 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 चारू महरुत्रा जी अपने बात को पूरा कर ले हैं हा मैं यह कहना चारी थी कि इस समय दें कि कॉंप्रोंअख्य तो सभी से इंडिया जब गड़ बंदन है तो अम सभी को इनवाइट कर रहे हैं हम नहीं को भी कर रहे है यह सभी लोगे को इनवाइट कर रह था और गड़बंदन का मतलब यह यह होता कि सब लोग अपने vested interest को कम करके एक balance और compromise में काम करें और जहां तक अभी बात बहुत उड़ रही है कि 400 seats पर EVM की बात कही जा रही है और opposition parties जो है वो अभी से रोना रो रही है EVM का तो मैं इसके दूसरा पक्ष भी देखा जा सकता है कि अभी से दावेदारी कर दी गई कि लो तो अब आ गई है हमारी तो हम इसमें EVM का कोई बो नहीं है तो इस बात कर तो दावेदारी ना की जाए लेकिन वेव पहचानी जाए और इस चीज को देखा जाए कि जनता का रुक कैसा है और ये जो गटबंदन की बात है उसमें जरूर हमें फोड़ी और मेहनत करनी आसरत है चलिए एक तरफ वैसे भी कवायद राहुल गांधी और अखिलेश यादों की इन चीजों को लेकर है कि छोटे-छोटे दलों को एक करने की कवायद एक तरफ और दूसरी तरफ एक वैसी ने ये दाव जो ताल ठोक दी है साथ सीटों पर लड़ने की और वही होट स सीट है जो समाजवादी पार्टी के लिए बेहाद माइने रखती हैं तो इसको लेकर अगर आप लोग नहीं डर रहे हैं आप लोगों की तैयारी अच्छी है तो अच्छी बात है एक बार क्रिश्न पंडी जी का भी रूप कर लेते हैं वरिष्ट पत्रकार जुड़े निशीत पर यह बात साथ कि सियास में किसी को छोटा आकना यह भूल साभित होता है और जिस तरह की समय का पर्षिमी यूपी में हैं मैं एक बात अस्कुश करणूं कि पूरे यूपी की सियासत को समझने कि यह उत्तर परदेश को चार बार में बाटा जाएगा तो इसके इ जहां पूरे परदेश में एकीस परसेंट मुसल्मान हैं वहीं बश्यमी उपी में बटीस परसेंट मुसल्मान हो जाती हैं और इसमें यह जा रही है तो निशित और पनुकसान जो होगा वह भी पक्षिगडबंदन का होने मारा है क्योंकि भाजबा को पता है कि हमारा यहां से कुछ बढ़ने भिगड़ने वाला नहीं है उसको निगलेट करें चलती है कि यह जो आज का तारब तर चल रहा है उसमें परसेंटेक्स मान चलती है को मिलने वालना वो नहीं है एक बात मैं आपको यहां बढ़ना चाहूंगा पशिमी उपी में 27 लोग सभा सिट है इसमें पिछली बार 19 पे बीजेपी का पतवा जारी में विजे हुआ था और चार सफा और चार पे बीस्पी आई थी और आरेटी जो प्रमुक भूमिका में ती है लेकिन उसकी कोई भा जाते हैं पूरे उपी में बेलकुल मतलब बढ़ जाते हैं वह जुक तबका है कहीं ने क्या साधा है हमको यह समझेघना हो जाती है चीजों को जाती है आप पाओगे ती यूपी के राटी समझने आपके बसकी बात नहीं प्रमुक प्रमुक है जहन चोदरीची उनको अपने साथ ले आए अब देखिए घीरे दीरे करके कुछ जो अगर हो रहा है थे पिछली चुना में अपने देखा हूं के आरे पूर्वांचल हो या पश्मी यूपी हो उसको मजबूती देनी की कोशिश लगातार भार्तिय जन्ता पार्टी की तरफ से की जा रही है लेकिन जस तरीके से समाजवादी पार्टी पेडिये के सहारे आगे बढ़ रही है तो क्या इसके सहारे नईया पार हो जाएगी देखिए पार्टी यूपी का आज आप जानती होंगी बुंदेग घंडे कैसा से रहे जहां पर पानी की बहुत बड़ा मुद्दा है आज भी कई गाहों में पानी नहीं जाती है पाई तो लग गया लेकि पानी नहीं मिलती है बिल्कुल यह बीजेपी के लिए नहां बंक इसी पर लगा रहे है और इसी के बड़े-बड़े निताओं को साथ रहे है इसके पार बहुत काम किया जा रहा है किसी को साधने की कोशिश कुछ नहीं की जा रही है यह भारती जंता पार्टी अपने किये गए कालियों से लोगों के जो अब भी किष्णा जी किष्णा भाई हमारे कह रहे थे कि वहां पे पानी की बहुत समस्या है आपको याद होगा कि ट्रेनों से टैंकर भर-भर के पा शुक्रिया आप सभी महमानों के इस चर्चे में शामिल होनी के लिए वैसी ने लोकसभा चुनाओं में यूपी की साथ सीटों में अब उमेदवार उतारने का अईलान किया है और इससे किसको कितना फाइदा होगा क्योंकि ये बात तो साफ है क्योंकि जिन सीटों पर उमे पहुचता हुआ नज़रा रहा है